वैसे तो आजकल flooring के लिए आपके सामने बहुत सारे ऑप्शंस है, जैसे कि marble, granite, tile, PVC vinyl flooring, UV marble sheet, इस तरह के बहुत सारे ऑप्शंस आज flooring में अवेलेबल है। पर सबसे ज्यादा जिस चीज का इस्तेमाल किया जाता है वो है tile. tile में भी बहुत सारे टाइप्स होते हैं, इनमें आपको बहुत सारे टाइप की वैरायटी मिलती है। तो आज इस tile का कंपेरिजन हम pvc vinyl flooring के साथ करके देखेंगे, जानेंगे कि इन दोनों में से सबसे बढ़िया विकल्प आपके लिए कौन सा होगा। क्या वाकई में pvc vinyl flooring tile से एक बेस्ट ऑप्शन आ जाता है? इन दोनों को लगवाने का खर्च कितना आता है? ऐसे सभी इंपॉर्टेंट चीजों के बारे में हम इस वीडियो में देखेंगे, जिससे कि आपको डिसीजन लेने में आसानी हो कि आपको कहां पर कौन सी flooring को लगवाना चाहिए। तो इसीलिए वीडियो को पूरा जरूर देखें। चैनल पे अगर आप लोग नए आए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए। तो सबसे पहला पॉइंट आ जाता है जो कि है इंस्टॉलेशन। तो यहाँ पर pvc vinyl flooring का इंस्टॉलेशन जो है वो tile flooring से बहुत ही आसान होता है। जहां पर आपका सरफेस रेडी है वहां पर एसआर यानी कि सिंथेटिक रबर की मदद से इस pvc vinyl flooring को चिपकाया जाता है। यह करते समय कुछ चीजों की तरफ ध्यान देना पड़ता है, जैसे कि जॉइंट प्रॉपर होने चाहिए, बबल छूटने नहीं चाहिए। इस तरह की चीजों की तरफ ध्यान देते हुए आप आसानी के साथ carpet flooring को लगवा सकते हो। वहीं पर अगर हम tile की बात करते हैं तो tile के लिए आपको पहले तो सरफेस का प्रिपरेशन करना पड़ता है, उसके बाद जाकर आप जो है tile का इंस्टॉलेशन कर सकते हो। और रही बात टाइम की, तो carpet flooring लगवाने के लिए आपको बहुत ही कम समय लगता है। 600 से लेकर 800 स्क्वायर फीट एरिया दो लोग एक दिन में कवर कर सकते हैं carpet flooring का। वहीं पर जो tile है उसके लिए आपको बहुत ही ज्यादा समय लगता है, तो इसी वजह से इंस्टॉलेशन और टाइम का पॉइंट जो है वो carpet flooring की तरफ जाता है। तो ये जो कारपेट होता है दो फॉर्मेट में आपको मिलता है, पहला होता है रोल फॉर्मेट में और दूसरा होता है tile फॉर्मेट में। जो रोल फॉर्मेट होता है उसकी लेंथ जो है वो लगभग सिक्स फीट तक होती है और जो tile फॉर्मेट होता है उसमें आपको एक बाय एक की टाइल्स मिलती है या फिर 6 इंच बाय 36 इंच की पट्टी भी मिलती है। तो यहाँ पर जो रोल फॉर्मेट में कारपेट आपको मिलता है उसका कॉस्ट डिपेंड करता है कि आप कौन से क्वालिटी का कारपेट लेते हो उसके ऊपर। यहाँ पर कॉस्ट जो है वो बीस रुपए से लेके पचास रुपए तक अवेलेबल होता है और जैसे जैसे आप बड़ी रेंज में जाएंगे तो आपको डेढ़ सौ रुपए तक का भी कारपेट मिल सकता है। और अगर हम tile की बात करते हैं तो tile में बहुत सारे टाइप्स होते हैं, जैसे कि vitrified, double charge, single charge, nano, PGVT, इस तरह के बहुत सारे टाइप जो है आपको tile में मिल जाता है। अब बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट के बारे में जो कि है ड्यूरेबिलिटी। तो ड्यूरेबिलिटी का पॉइंट नो डाउट जाता है tile की तरफ, क्योंकि tile जो है वो बहुत ही मजबूत होती है, सालों साल तक आपको इसमें कोई भी दिक्कत दिखाई नहीं देती है। फिर चाहे tile आप अपने घर के अंदर लगवाओ, शॉप के अंदर लगवाओ या फिर हाईली ट्रैफिक वाले एरिया में लगवाओ, आपको कोई भी दिक्कत दिखाई नहीं देगी। वहीं पर अगर हम कारपेट की बात करते हैं तो कारपेट जो है वो tile इतना डेफिनेटली ड्यूरेबल नहीं होता है। आगे चल के कारपेट में आपको छोटी मोटी समस्याएं दिखाई दे सकती है, जैसे कि कारपेट जब आप फर्नीचर को शिफ्ट करते हो ऐसे समय में फट सकता है, इसका कलर जो है आगे चल के थोड़ा सा फेड भी दिखाई देने लगता है। खास करके अगर धूप वाले एरिया में अगर आपका कारपेट आता है तो वहां पर उसका कलर जो है वो जल्दी फेड हो जाता है और कभी-कभी कोनों से ये कारपेट उखड़ना शुरू हो जाता है। इस तरह की छोटी-मोटी समस्याएं जो है वो आपको कारपेट के ऊपर दिखाई दे सकती है।
और रही बात लाइफ की, तो carpet flooring की जो लाइफ है वो कम होती है tile के कंपैरिजन में। सालों साल तक आपको tile में कोई भी दिक्कत दिखाई नहीं देगी। carpet जो है वो आपको हमेशा सॉफ्ट फील होता है, वहीं पर जो tile है वो आपको हमेशा हार्ड फील होती है। जब ठंड के मौसम में हम देखते हैं कि tile ठंडी हो जाती है, वहाँ पर carpet जो है वो जल्दी ठंडा नहीं होता है। ऐसे वक्त में pvc vinyl flooring एक कंफर्टेबल ऑप्शन आ जाता है। नेक्स्ट पॉइंट आ जाता है कलर एंड वैरायटी। तो दोनों ही प्रोडक्ट में आपको कलर और वैरायटी मिल जाती है, पर अगर हम ज्यादा वैरायटी और कलर की बात करते हैं तो यहाँ पर आपको tile में ज्यादा कलर और ज्यादा वैरायटी मिलती है। फिर चाहे वो चेक्स वाली डिजाइन हो, मार्बल ग्रेनाइट वाली डिजाइन हो या फिर कोई और डिजाइन हो, इस तरह के बहुत सारे डिजाइन पैटर्न्स आपको tile flooring में अवेलेबल होते हैं। साथ में अगर हम फिनिशिंग की बात करते हैं तो tile में आपको ग्लॉसी फिनिश, मैट फिनिश इस तरह की टाइल्स भी मिलती है। अब बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट के बारे में। अगर हम tile की बात करें तो tile को आप किसी भी जगह पर लगा सकते हो, फिर चाहे आपका हॉल हो, किचन हो या फिर बाथरूम हो। कहने का मतलब यह है कि अगर गर्म जगह है या फिर ठंडी जगह है या फिर पानी का जहां पर ज्यादा इस्तेमाल होता है, यही बात आप carpet के साथ नहीं कह सकते हो। फिर चाहे आपका हॉल हो या फिर बेडरूम हो, वहां पर आप carpet को लगवा सकते हो। पर जहां तक बात आती है आपके किचन जैसी जगह जहां पर हीट के साथ ज्यादा संपर्क हो सकता है, वहां पर carpet लगवाना रेकमेंड नहीं किया जाता है। और बाथरूम जैसी जगह पर भी आप carpet को नहीं लगवा सकते हो। तो अब बात करते हैं कॉस्ट के बारे में। किसी भी चीज को फाइनल करने से पहले हम कॉस्ट के तरफ जरूर ध्यान देते हैं। तो पहले हम बात करते हैं carpet flooring के बारे में। अगर आप 10 बाय 10 के रूम में carpet लगवाने के बारे में सोच रहे हो तो आपको लगभग 3000 से लेके 5000 रुपए तक खर्च आ सकता है। अब ये जो खर्च है इसमें मटेरियल कॉस्ट, लेबर कॉस्ट और बाकी सभी चीजों को ऐड किया गया है। वहीं पर अगर हम tile की बात करते हैं तो 10 बाय 10 के रूम में अगर आप tile लगवाने वाले हो तो आपको 10,000 से लेके 12,000 रुपए तक खर्च आ सकता है। अब ये जो खर्च यहाँ पर हमने निकाला है इसमें tile cost, लेबर कॉस्ट सभी चीजें ऐड की गई है। इससे भी थोड़ा सा कॉस्ट बढ़ सकता है अगर आप tile जो है वो ज्यादा महंगी लेते हो ऐसे समय में। तो जैसा कि हम यहाँ पर देख सकते हैं carpet flooring का कॉस्ट जो है वो बहुत ही कम आता है tile के कंपैरिजन में। तो क्या इसका मतलब यह है कि आपको आपके घर के लिए pvc vinyl flooring का इस्तेमाल करना चाहिए? तो इसका जवाब होगा कि यह डिपेंड करेगा कि आप कहां पर इसका इस्तेमाल करना चाहते हो। देखिए दोस्तों, जहां तक बात आती है आपके घर की, तो आपके लिए एक बेस्ट ऑप्शन आ जाता है जो कि है tile. भले ही tile का कॉस्ट थोड़ा सा ज्यादा होता है, पर यहां पर आपको ध्यान में रखने वाली बात यह है कि इसकी लाइफ जो है वो भी ज्यादा होती है। ये जो टाइल्स होती है ये बहुत ही ड्यूरेबल होती है, इनमें आपको बहुत सारी वैरायटी मिलती है, बहुत सारे टाइप की डिजाइन्स मिलती है और भी अलग-अलग टाइप की फिनिशिंग मिलती है जो कि आपको carpet flooring में कभी भी नहीं मिलती है। और tile की वजह से आपके घर का लुक जो है वो भी अच्छा दिखाई देता है और आप इन tile का इस्तेमाल चाहे आपका किचन हो, बाथरूम हो, सभी जगह पर कर सकते हो। और अगर आप सस्ते के चक्कर में carpet flooring लगवाने के बारे में सोच रहे हो तो आपको ये जरूर ध्यान में रखना चाहिए कि tile की लाइफ डेफिनेटली ज्यादा होती है और अगर आप उतने सालों के अंदर 3-4 बार carpet को बदलवा लेते हो तो ऐसे वक्त में आपका खर्च जो है वो tile से भी ज्यादा हो सकता है। और जब भी हम carpet को लगवाते हैं तो सिर्फ carpet का कॉस्ट कंसिडर करते हैं। ये जरूर ध्यान में रखने वाली बात होती है कि डायरेक्टली पीसीसी के ऊपर आप carpet को नहीं लगवाते हो, आपको जो है स्मूथ सरफेस पहले बनाना पड़ता है, उसके ऊपर आप जो है कारपेट लगवा सकते हो। कुछ जगह पर फर्श के ऊपर भी कारपेट को लगवाया जाता है, क्योंकि फर्श का लुक जो है वो ओल्ड हो जाता है। न्यू लुक के लिए लोग जो है उसके ऊपर कारपेट को लगवाते हैं। यानी कि कारपेट लगवाने के लिए आपको हमेशा स्मूथ सरफेस की ही जरूरत होती है। अगर सरफेस सपाट नहीं है, उसके ऊपर अंडुलेशन है, तो ऐसी चीजें कारपेट के ऊपर से भी दिखाई दे सकती है। तो जैसे कि हमने इस कंपैरिजन वीडियो में ये देखा है कि आपके घर के लिए सबसे बेस्ट ऑप्शन आ जाता है जो कि है tile. पर कुछ जगह ऐसी भी होती है जहां पर आप कारपेट का इस्तेमाल कर सकते हो, जैसे कि अगर आप किसी रेंटल प्रॉपर्टी के ऊपर flooring करवाना चाहते हो तो ऐसी जगह पर आप कारपेट का इस्तेमाल कर सकते हो, या फिर कुछ जगह पर आपका बजट बहुत ही कम है या फिर आप टेम्पररी flooring का ऑप्शन चाहते हो तो ऐसी जगह पर आपके लिए carpet flooring एक बढ़िया विकल्प हो सकता है। और जहां पर भी आप pvc vinyl flooring लगवाने वाले हो तो कुछ चीजों के तरफ जरूर ध्यान दीजिए, जैसे कि ब्रांडेड और अच्छे क्वालिटी की जो pvc vinyl flooring होती है वो ज्यादा दिनों तक चल सकती है, साथ में इनका कलर भी जल्दी फेड नहीं होता है। और थिकनेस के तरफ भी ध्यान दीजिए, जितनी कम थिकनेस होगी उतना ही जल्दी कारपेट खराब हो सकता है, तो इसीलिए 2 mm या फिर 3 mm से कम थिकनेस वाले कारपेट का इस्तेमाल मत कीजिए। देखिए दोस्तों, ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इन्हें आप जरूर कंसिडर कीजिए अपने घर का flooring लगवाते समय। बाकी आप अपने घर के लिए कौन से ऑप्शन की तरफ जाना पसंद करोगे, tile या फिर pvc vinyl flooring, इसके बारे में कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिए। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो जरूर इसे लाइक कर दीजिए। चैनल पे अगर आप लोग नए आए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए। और ये जो तीनों वीडियो है इनमें से कोई एक वीडियो आपके जरूर काम में आ सकता है।